दोस्तों, एक लेडी रोज ही अपने पति द्वारा प्रताड़ित होती रहती थी। उसका पति उसे खाने में नुक्स निकालकर किसी से फोन पर बात करने या किसी और बहाने से आए दिन पीटा करता था। एक दिन लेडी अपने माँ से मिलकर घर आती है तो उसका पति घर पर ही होता है। वो लेडी पर किसी गैर से मिलकर आने का इल्जाम लगाकर पीटता है, फिर उसका फोन छीन लेता है और घर से बाहर जाने पर भी रोक लगा देता है। अगले दिन उसका पति घर आता है और पांच मिनट के भीतर खाना बनाने को कहता है। लेडी बोलती है कि पांच मिनट में खाना कैसे बनेगा। इतना सुनते ही वो उसे पीटने लगता है, लेकिन इस बार लेडी विरोध करती है। वो बोलती है कि मैं अब ये जुल्म नहीं सहूंगी। इस पर उसका पति बोलता है कि क्या करेगी तू, मुझे मारेगी? और फिर उसे मारने को हाथ उठाता ही है कि मौके पर पुलिस आ जाती है। अब उसका पति पुलिस को देखकर घबरा जाता है। पुलिस उसे बताता है कि ये कंप्लेन उसकी बीवी ने ही किया है। वो अपनी पत्नी से माफी मांगने लगता है, लेकिन लेडी उसे माफ नहीं करती और पुलिस उसे ले जाती है। दोस्तों, दरअसल लेडी अपने पति के घर आने से पहले ही एक कागज पर सारी बात लिखकर कागज को घर की बालकनी से बाहर फेंक देती है, जिसे एक आदमी उठाकर पढ़ता है और पुलिस को इन्फॉर्म कर देता है। तो दोस्तों, Rohit R Gaba सभी महिलाओं को यह संदेश देना चाहते हैं कि वो ऐसे घरेलू हिंसा का विरोध करें।